जैंद बच्चों, महमना इंस्चूट के यूटूब चैनल में आप सबका स्वागत है आज की वीडियो में आप कच्छा बारह मैत हिंदी मीडियम के पहले चेप्टर सम्बंध तथा फलन का पहली प्रसनावली 1.1 पढ़ेंगे और इस वीडियो को सुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि अच्छी तरह से मैत समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें हमें उमीद है कि आपको सारी चीजे समझ में आएंगी आप महामना इस्चूट के चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें सेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें तथा उचित और पाजीटिव कमेंट भी किया करें प्रस्णावली 1.1 मैं आज प्रारंब करने जा रहा हूँ और प्रस्णावली 1.1 मैं जो पहला प्रस्णावली 1.1 मैं आज शुरू करने जा रहा हूँ प्रस्णावली 1.1 मैं शुरू करने जा रहा हूँ और प्रस्णावली 1.1 का जो पहला क्वेस्चन है वो है निरधारित कीजिये कि क्या निम्नलिखित संबंधों में से प्रतेक स्वतुल्य सममित तथा संक्रामक है हम लोगों को यह देखना है पहले क्वेस्चन के अंतरगत 5 क्वेस्चन दिये गए हैं और इन 5 क्वेस्चनों को बताना है कि इन में से कौन संबंध स्वतुल्य है, सममित है और संक्रामक है तो हम स्वतुल्य संबंध के बारे में बताये थे कि जब स्वयंग का संबंध स्वयंग से होता है तो स्वतुल्य संबंध होता है, सममित संबंध में जो संबंध पहले का दूसरे से है वही संबंध अगर दूसरे का पहले से है तो यह समित संबंध कहलाता है, संक्रामक संबंध में अगर जो संबंध पहले का दूसरे से है अगर वही संबंध दूसरे का तीसरे से है, तथा वही संबंध अगर पहले का तीसरे से हो जाए, तो हम कहेंगे कि संबंध संक्रामक है, तो इन तीनों बातों को अच्छी तरह से आप ध्यान में रखे रहिएगा, कि स्वतुल्य संबंध क्या होगा, समित संबंध क्या होगा संक्रामक संबंद क्या होगा अब हम प्रसनावली 1.1 का पहला question शुरू करने जा रहे हैं पहला question जो दिया हुआ है निर्धारित की जिये कि क्या निम्नलिकित संबंदों में से प्रतेक, स्वतुल्य, सममित तथा संक्रामक है और पहला question इसका first question आपको दिया हुआ है first question में दिया हुआ है कि कोई समुच्चे A है देखिये दिया हुआ है आप जानते हैं समुच्चे को हमेशा मजोले कोस्ट के अंदर रखा जाता है A is equal to दिया हुआ है one, two, three, four, five and so on और ही दिया हुआ है 14 तक इसका मतलब आप ध्यान में रख लिजे समुच्चे A में जीतने भी आवयव हैं वह one से ले करके 14 तक हैं एक से ले करके 14 तक हैं यानि one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen तक होगा और दिया हुआ है कि इनके बीच सम्बंध आर है सम्बंध आर क्या है बावो इसको देखना है और सम्बंध आर दिया हुआ है यक्स वाई इसका मतलब क्या हुआ है इसका मतलब यह हुआ कि यक्स का सम्बंध वाई से है यक्स वाई का मतलब यक्स का सम्बंध वाई से है और फिर दिया हुआ है आप पहले क्वेस्चन का मतलब समझ लें क्वेस्चन में दिया हुआ है कि कोई समुच्चे ए है और समुच्चे ए में एक से लेकर के 14 तक 14 तक के अवयो है और इसमें यक्स वाई है याद रखे रहिएगा यक्स और वाई दोनों a के element होँगे यानि यक्स के अश्थान पर a में जितने अवयो है वो हो सकते है y के अस्थान पर भी a में जितने अवयो है सभी हो सकते है और यक्स तथा y में relation क्या है तो x और y में relation दिया है 3x – y equal to 0 अब हम लोगों को बताना है कि यह संबंद स्वतुल है सममित है और संक्रामक है कि नहीं है पहले जरा हम देखें दिया हुआ है 3X-Y is equal to 0 पहला चेप्टर थोड़ा सा टेकनिकल है और इसको आप सभी लोगों को ध्यान से समझना है इस चेप्टर को हम बड़े आराम से धीरे पढ़ाएंगे तो 3X-Y is equal to 0 तो यहां से अगर हम Y की value निकाले है तो Y की value 3X हो जाएगी देखो बिटा अब हम YX की value बारी बारी से रखते जाएंगे तो अगर YX के जगह पे हम 1 रखें तो देखिए Y के जगह के क्या मिलेगा 3 into 1 यानि 3 मिलेगा तो पहला यक्स और Y के बीच जो relation मिल रहा है ने को बिटा यक्स और Y के बीच में जो relation मिलना है 1 और 3 का मिल रहा है अब अगर X के जगह पे हम 2 रखते हैं तो Y is equal to 3 into 2 हो जाएगा और 3 into 2 का मतलब 6 हो जाएगा तो यक्स और Y के बीच जो दूसरा relation होगा वो to 6 हो जाएगा और इसके बाद अगर यक्स के जगह पर हम 3 रखें तो Y के जगह पर 3 into 3 हो जाएगा यानि की 9 हो जाएगा तो ये अगला relation हो जाएगा 3, 9 अब इसके बाद आगे देखते हैं अगर यक्स के जगह पर हम 4 रखें ध्यान दिजे यक्स के जगह पर 4 रखेंगे तो Y is equal to 3 into 4 तो 3 into 4 यानि ये हो जाएगा आपका 12 हो जाएगा तो next जो relation आएगा 4 और 12 अब थोड़ा सा आगे हम इधर बढ़ते हैं अगर यक्स के जगह पर यक्स के जगह पर हम 5 रख देंगे तो Y is equal to 3 into 5 यानि कि 15 हो जाएगा तो अगला relation 5 और 15 होगा और प्रस्ण ये उठता है कि क्या ये दोनों present हैं ध्यान दीजे ये ये जो पहली वाली value है देखो 1 3 में 1 X की value है 2 X की value है 3 X की value है 4 X की value है 5 X की value है तो यक्स की value तो A में present है लेकिन जड़ा देखिए Y की value 3 6 9 12 सब A में present है लेकिन ये जो 15 आ रहा है ये 15 A में present नहीं है इसलिए ये relation नहीं होगा ये relation गलत है अब देखें तो अब यहाँ पर relation क्या होगा हम R लिखेंगे ध्यान दीजे तीसरा relation मिला है 3 9 और फिर 4 रिलेशन मिला है 4 और 12 कुल मिला करके इतने ही relation हमको मिल रहे है अब ही हम question साल्व नहीं किये हैं अब ही हम केवल relation निकाले हैं question according to question हमने relation लिखा है कि relation क्या होगा अब देखें तो सबसे पहले आपको स्वतुल्य संबंध की जाज करने हैं हम A में देखते हैं स्वतुल्य के लिए स्वतुल्य संबंध के लिए अब देखो बेटा स्वतुल्य में क्या होता है यक्स और वाई दोनों की value सेम होनी चाहिए तो अब आप सरा ये बताएए कि 1-1 आर में है 1-1 आप देख रहे हैं कि 1-1 आर में नहीं है वाई स्वतुल्य का मतलब यक्स और वाई दोनों की value सेम होनी चाहिए 1-1 इस नौट एलिमेंट आफ आर फिर अगर 2 पे चले तो 2-2 इस नौट एलिमेंट आफ आर 2-2 भी आर में नहीं है और अगर हम 3-3 को देखें 3-3 is not element आफ आर एंड 4-4 is not element आफ आर तो आप देख रहें कि यह जो relation है इस relation में 1-1 भी नहीं है पहला वाला तो है यक्स वाला तो है लेकिन वाई वाला नहीं है जबकि होना क्या चाहिए यक्स वाई दोनों होना चाहिए और स्वातुल्य में यक्स वाई दोनों स्वातुल्य का मतलब दोनों समान होना चाहिए तो यह 1 है तो 1-1 होना चाहिए 2-2 होना चाहिए 3-3 होना चाहिए 4-4 होना चाहिए आप देख रहे हैं कि इने में से कोई नहीं है अतह संबंध स्वातुल्य नहीं है यह लिग दिया जाएगा अतह संबंध स्वातुल्य नहीं है अब इसके पाद समयमित के लिए देखेंगे और देखें इधर का हम मिटाते हैं अगर आपको स्क्रीन साट लेना हो तो ले सकते हैं चलिए अब फिर स्वातुल्य संबंध हमने चेक कर लिया अब इसके बाद हम लोग देखेंगे सममित संबंध के लिए सममित संबंध पहला वाला पार्ट हो गया कि संबंध स्वातुल्य नहीं है बी में हम देखेंगे सममित संबंध के लिए सममित में क्या होना चाहिए? जो संबंध पहले का दूसरे से है वही संबंध दूसरे का पहले से होना चाहिए मतलब देखेंगे 1 3 is element of r क्यों? 1 3 r में है तो अगर 1 3 r में है तो 3 1 भी r में होना चाहिए लेकिन 3 1 अगर 1 3 r में है तो 3 1 भी होना चाहिए लेकिन 3 1 is not element of r इसके बाद आगे बढ़ते हैं, relation में देखते हैं, 2,6 is element of R, 2,6 जो है R का element है, तो R का element 6,2 भी होना चाहिए, जो समंद पहले का दूसरे से होना चाहिए, तो सम्मित होगा, तो 6,2 is not element of R, ये भी नहीं है, अब अगर हम 3,9 देखें, तो 3,9 is element of R, but 9,3 is not element of R, अगर 4 और 12 को देखेंगे, तो 4,12 is element of R, but 4, 12, 4 is not element of R, तो आप देख रहे हैं, कि यक्स वाई के बीच का relation तो present है, लेकिन वाई और यक्स के बीच का relation present नहीं है, तो हम कह सकते हैं, कि संबंध सममित नहीं है, संबंध स्वतुल्य भी नहीं है, और संबंध यहां लिख देंगे, अताह संबंध सममित नहीं है, अब इसके बाद तीसरा चेक करना है, क्वेस्चन में आपसे यहीं कहरा है चेक करने के लिए, कि याज कीजिए, कि संबंध स्वतुल्य है, सममित है, और संक्रामक है कि नहीं, अब हम आते हैं संक्रामक के लिए, तो चलिए, हम तीसरी इस्थित देखते हैं संक्रामक के लिए, सी संक्रामक संबंध के लिए लिख दिया जाएगा, संक्रामक संबंध के लिए, संक्रामक संबंध के लिए, ध्यान दो विटा, संक्रामक संबंध के लिए, संक्रामक में क्या होता है, कि अगर पहले का दूसरे से संबंद है तो वही संबंद दूसरे का तीसरे से होना चाहिए और फिर अगर ये condition available है तो वही संबंद पहले का तीसरे से होना चाहिए अब देखते हैं चलिए यहाँ पर देखते हैं कि 1, 3 is element of R धांदीजिए 1, 3 है तब 1 देखिए 1 का relation 3 से है तो 3 का relation 9 से है देखिए 3, 9 is element of R दो चीजे हैं देखो पहले का दूसरे से संबंद है और दूसरे का तीसरे से संबंद है तो पहले का तीसरे से भी संबंद होना चाहिए तो पहले में 1 है और तीसरे में 9 है देख रहे हैं आप 1 का 3 से संबंध है 3 का 9 से संबंध है तो पहले का तीसरे से संबंध होना चाहिए यानि 1 9 भी इसमें होना चाहिए आप देखे रिलेशन में कहीं 1 9 है 1 9 नहीं है 1 9 is not element of all it means ये जो संबंध है ये संबंध संक्रामक भी नहीं है या लिख देंगे अतह संबंध संक्रामक नहीं है तो हमने देखा ये प्रसनावली 1.1 के पहले question का जो पहला part था पहले part में जो संबंध दिया गया था वह संबंध स्वतुल भी नहीं है संमित भी नहीं है और संक्रामक भी नहीं है ये last में result में लिख देंगे अंत में लिख दिया जाएगा result कि अतह दिया गया संबंध न तो स्वतुल है न संमित है और नहीं संक्रामक है हमें उमीद है कि आप सभी लोगों को ये पहला question बड़ी अच्छी तरह से समझ में आया होगा आप सभी लोग अपना उचित comment, whatsapp number पे या आप channel पर भी दे सकते हैं और इसकी साथ साथ मैं आपको बता दों कि आप video को like करते रहें, share भी करते रहें जितना आधिक से अधिक हो सके आप share करें, subscribe करें, bell icon को press करें और फिर आवस्यक समझ में आये तो comment भी करें अब हम next exercise पे चलते हैं, next question इस exercise 1.1 यानि प्रसनावली 1.1 के हम दूसरे question पे चलते हैं, पहले के अंदर 5 question लिए गए हैं जिसमें से पहला question हमने आपको बताया है अब हम दूसरे question पे चलते हैं, और देखिए दूसरे में क्या दिया है प्राकर्तिक संख्याओं के समुच्य यन पर, यन प्राकर्तिक संख्याओं का समुच्य है यन is set of natural number, तो यन को प्राकर्तिक संख्याओं को यन से रिप्रजेंट करते हैं ये चीज प्रस्ण में दिया नहीं है, लेकिन इसका मतलब आप समझ जाएए कि natural number 1, 2, 3 होता है तो इसका मतलब कि इसकी value 1 होगे, 2 होगे, 3 होगे, 4 होगे, 5 होगे and so on, हम लिख सकते हैं, यन तक होगे तो question में आपको दिया हुआ है कि यन प्राकर्तिक संख्याओं का समझ है और इसमें relation दिया हुआ है देखे, relation क्या दिया हुआ है कि x, y, x और y के वीच relation है कैसा relation है कि such that y is equal to x plus 5 y की जो value है, वो x plus 5 के equal है और फिर दिया हुआ है तथा y x is less than 4 y x की कोई भी value होगी तो गोचार से कम होगी y x is less than 4 द्वारा परिभासित संबंध आर है तो ये जो संबंध आर है इस संबंध आर के बारे में question को पहले आप बढ़ियां समझ लीजिए question में कहा है कि यन जो है प्राकरतिक संख्याओं का समुझे है प्राकरतिक संख्याओं का समुझे है इसका मतलब कि जितनी भी प्राकरतिक संख्याओं होती है ये सभी प्राकरतिक संख्याओं इसके अंतरगत आ सकते है और संबंध क्या है तो संबंद दिया है x y यानि x और y के बीच संबंद है और कैसा संबंद है तो such that y is equal to x plus 5 यानि y के जगह पे x plus 5 है लेकिन x की value 4 से कम होनी चाहिए x की value 1 हो सकती है 2 हो सकती है 3 हो सकती है लेकिन x की value 4 नहीं हो सकती ध्यान दिजिए y is equal to दिया है x plus 5 देखो विड़ा अगर हम x के जगह पे 1 करते हैं तो y is equal to 1 plus 5 यानि 6 हो जाएगा तो पहला relation आपको मिल ला है 16 अब यक्स के जगह पे अगर 2 लेते हैं तो y is equal to 2 plus 5 यानि 7 हो जाएगा तो relation मिलेगा आपका 2 7 अगर yक्स के जगह पे हम 3 कर देते हैं तो y is equal to मिलेगा आपको 3 plus 5 यानि 8 तो अगला relation मिलेगा 3 8 अब yक्स की value हम 4 नहीं ले सकते हैं क्योंकि question में कहा है कि y is less than 4 अब यहाँ पर हम relation R देखे हैं तो relation क्या है पहला relation प्राप्त हुआ है 16 दोसरा relation हमें प्राप्त हुआ है 27 तीसरा relation हमको प्राप्त हुआ है 38 तो जो according to question जो relation था हमने relation नोट कर लिया अब हम लोगों को देख जाज करना है कि संबंध स्वातुल्य है समित है और संक्रामक है की नहीं है तो सबसे पहले हम जाज करेंगे स्वातुल्य के लिए स्वतुल्य संबंद के लिए स्वतुल्य संबंद के लिए स्वतुल्य में 1 है तो 1 होना चाहिए 2, 2 होना चाहिए 3, 3 होना चाहिए अब आप देखिए 1, 1 is element of r नहीं है 1, 1 is not element of r फिर अगर आप देखे तो 2, 2 is not element of r and 3-3 is 3-3 is not element of r आप देख रहे हैं कि इस relation में नो तो 1-1 है x की value तो है लेकिन y की value नहीं है 1-1 is not element of r 2-2 is not element of r 3-3 is not element of r it means यह जो संबंध है यह स्वत्तुल नहीं है लिख दिया जाएगा अताह संबंध अताह संबंध स्वत्तुल नहीं है अब हम आगे बढ़ते हैं b में और b में आपको देखना है सममित संबंध के लिए सममित संबंध के लिए सममित संबंध के लिए तो सममित में क्या है अगर 1,6 दिखिए 1,6 is element of R है तो 6,1 is element of R होना चाहिए तो क्या 6,1 R में है नहीं है अगर 2,7 is element of R है तो 7,2 is element of R होना चाहिए जो की नहीं है 7,2 is not element of R अगर 3,8 R का element है तो 8,3 को भी R का element होना चाहिए लेकिन नहीं है तो अब हम क्या कह देंगे कि अता संबंध संमित नहीं है या लिख दिया जाएगा अता संबंध संमित अता संबंध संमित नहीं है अब इसके बाद जो तीसरा संबंध है संक्रामक संबंध उसकी हम जाच करेंगे तो सी में हम लिख लेंगे संक्रामक संबंध के लिए संक्रामक संबंध के लिए तो संक्रामक में देखे अगर जो संबंध पहले का दूसरे से है वही संबंध दूसरे का तीसरे से होना चाहिए तथा वही संबंद पहले का तीसरे से होना चाहिए अब आप देखिए 1, 6 is element of our 1 का संबंद 6 से है तो अब यहां देख रहे 6 का संबंद किसी से है 6 का संबंद भी किसी से नहीं है तो केवल पहला relation तो मिल रहा है यहां पर दूसरा relation नहीं मिल रहा है अब तो संबंद संक्रामक भी नहीं है संक्रामक भी नहीं है लिख देंगे संबंद संक्रामक भी नहीं है इस प्रकार आप देख रहे हैं कि प्रशनावली 1.1 के पहले का जो दूसरा पार्ट दिया हुआ था उस दूसरे पार्ट में भी जो संबंद है वह न तो स्वतुल्य है न सम्मित और नहीं संक्रामक है देखे ये जो मैथ का पहला चेप्टर संबंध तथा फलन का जो चेप्टर है ये modern algebra का part है ये थोड़ा सा टफ लगता है student को लेकिन हम आपको बड़ी आसानी से और बहुत अच्छी तरह से आपको पढ़ाते हैं और कम से कम हमारे पास 25 साल का experience है पढ़ाने का तो उस आधार पे हम आपको बताते हैं कि आपको बड़ी अच्छी तरह से और बहुत बढ़ियां से आपको हम पढ़ा रहे हैं और यही नहीं हम आपको बता दे हैं कि इस इंस्शोट में आपके YouTube चैनल पे सभी सब्जेक्ट के वीडियो अपलोड होंगे चाए वो Physics का हो, चाए Chemistry का हो, चाए Math का हो, चाए Biology का हो, चाए Hindi का हो, चाए English का हो, चाए Social का हो या One Day Exam का हो, या Air Force का हो, सभी के वीडियो अपलोड होंगे, धीरे धीरे सभी अपलोड होंगे आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, सेर कीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करें तथा अपने जीतने परचित हों, उनसे भी आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिंद